राजिस्थान के बारा चीपा बड़ोद उपखंड एवं चबड़ा चीपा बड़ोद विधानसबाद शेत्र में लंबे समय से चल रहे किसानों का महापड़ाव और किसानों द्वारा चबड़ा में ट्रेक्टर महापड़ाव करके किसानों द्वारा सरकार पर पूर्व में तबाव भी बनाया गया था उसके बाद किसानों द्वारा रेल रोको आंदुलन को लेकर चबड़ा चीपा बड़ोद विधान सभाशेत्र में सरगर्मिया तेज हुई साथ ही किसानों द्वारा रेल रोको आंदुलन के द्वारा किसानों को प्रशासन द्वारा रेलवे ट्रेक तक नहीं पहुंचने दिया गया उससे पूर्व प्रशासन द्वारा किसान नेदाओं को समय दिया गया था कि कुछ ही समय में किसानों के खातों में मुआफ़ा राशी डाल दी जाए जिसको लेकर पूर्व डायरेक्टर एवं सरपंज प्रतिनिधी पपूधाकर गगन चाना ने जानकारी देते हुए बताया कि हमारी लडाई सरकार से है क्योंकि इस सरकार में युवा मजदूर किसान हर समय अर्तब के हर वर्ग का व्यक्ती बहुत ही परेशान है क्योंकि इस सरकार में हर व्यक्ती के साथ शूशन किया जा रहा है साथ ही छेतर में कई फैक्टरियां बनी हैं जिने हैं अमारी नदियों को रोक कर उन पर बड़े बड़े डैम बना कर उन फैक्टरियों को पानी दिया जा रहा है नहर का एक गाउं विसंच इतनी हो रहा है, आलम नहरों के लहे भी लड़ेंगे, हमारी लड़ाय लंबी है, लंबी दोपान साथ तक जारी लेगी, और और भी कारण है, आट गंटे लाइट, और फाइल लगाते हैं तुरंद किसान को कनेक्शन मिनना चाहिए, खहीं लड़ा जारी है, इंका एक और कपसे बड़ा मुद्दा है, जमीन हमारी, गाउं हमारा घर, नदी हमारी, नदी को भी रोग लिया जाता है, नदी पर डेम बना तरके उसका पानी जो सेत्र में जो प्लांट बन रहे हैं बड़े-बड़े उनको पानी दिया जा रहा है, गाउं उसम जिन प्लांटों में ये पानी जा रहा है, उस प्लांट में भी अमारी जमीने हैं, और जमीने जाने के बाद भी अमारे जो सेत्र के युवा है, वो आज भी बेरोजगार घूम रहे हैं देखती रहिए, डीवी भारती सामचार, नजर हर खबर पर